Artificial Christmas Tree Making दोस्तों Christmas Day को बड़े ही मज़े के साथ मना जाता है जिसमें एक Artificial Christmas को सेंटा की याद में सजाए जाता है तो चेलिए अब हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे इस Artificial Christmas Tree को बना जाता है यहाँ पर सबसे पहले वरकर्स द्वारा इसके Frame और Base को तियार किया जाता है अब इस Body पर Polyester Powder की Finishing दी जाती है इस Process के बाद सभी अलग-अलग बनाए गए Parts को एक साथ जोड़ दिया जाता है अब एक Mill Wheel में Green कपड़े से इनकी पत्तियों और सेंटा वाली डिजाइन को रेडी किया जाता है इस Process के बाद इन Artificial Design पर Different Different Color को Assemble कर दिया जाता है अब इन Tris के Needles को एक वायर के चारो और लपेड दिया जाता है इस Process के बाद एक Spray Machine इन Green Needles पर White Latex का Paint कर देती है जिससे ऐसा लगता है मानो इस पेड पर वर्फ गिर रही हो अब इन Needles को Aluminium की Frame पर अच्छी तरीके से Assemble किया जाता है और इस पर Lighting भी Assemble की जाती है जिससे यह दिखने में कुछ Interesting लगे दूस्तों Manufacturing की इस Process में सबसे पहले Plastic Molding Machine की Help से इसके Shale यानि Outer Side वाले Part को तियार किया जाता है इस Part को तियार करने के लिए सबसे पहले High Quality Carbon Fiber के साथ Red Plastic का यूज़ किया जाता है यह Plastic इसके Outside Body को Strange प्रदान करता है दूस्तों यह Machine इस Plastic को पिगला कर इसके Mixer वाले Shape को तियार करती है इस Process के बाद इस Mixer की Caput Motor को तियार किया जाता है जिसके लिए Copper के साथ Iron Wire का भी यूज़ किया जाता है यहां एक Auto Roboting Machine द्वारा अपने Automatic Parts से Copper की Winding की जाती है जुस्तों यह Motor जल्दी ही बनकर तियार हो जाती है क्योंकि इसके Outer Shell को तियार नहीं करना पड़ता है इस Motor Manufacturing के बाद अब इन Motor पर लगने वाली Blades को तियार किया जाता है जिनको Specialist Engineer द्वारा निर्दारी शेप के आदार पर तियार किया जाता है इन Blades को तियार करने के लिए Iron Sheet के साथ Aluminium दातू का यूज़ किया जाता है यह Aluminium दातू Stainless Steel की बनी होती है जिने पतला करने पर यह बहुत मजबूत और धार धार हो जाती है Finally इन Blades को Shout Mount पर Assemble कर दिया जाता है जिसे बाद में Mixer Blender के साथ Attach किया जाएगा इस Processing के बाद अब इस Mixer के जार वाले पार्ट को तियार किया जाता है जिसे तियार करने के लिए Recycling काच का यूज़ किया जाता है जिसे बहुत जादा तापमान पर पिगला कर इन जार्ट को तियार किया जाता है अगली Processing में अब इन Mixer के Brain यानि Mother Board को तियार किया जाता है जो मोटर की पावर को बढ़ाता है और कम करता है फाइनली इन जार्ट की टेस्टिंग होती है और इसी के साथ इनमें Blades को भी Assemble कर जाता है इस फूल प्रोसेस के बाद अब इस Mixer की संपुन Assembling के जाती है जिसमें Switches, Motor, Wire सभी को Attach कर जाता है अब फाइनली इन सभी के टेस्टिंग करके इनने Selling के लिए बेज दिया जाता है तो दुछों इस तरफ फैक्टर में बनाया जाता है Mixer Blender जाता है सबसे पहले Pressure Cooker की Body को बनाया जाता है जिसे बनाने के लिए Raw Materials यानि कच्छे माल के रूप में Aluminium की Blade का यूज किया जाता है जिसे एक Punching Machine द्वारा Cooker की Body का Shape दे दिया जाता है इसी के साथ इसमें Heat Condender वारी जाली को भी जोड दिया जाता है ताकि हम जब भी Cooker में कुछ भी पकाए तो वह माल जले ना इसके बाद अब Pressure Cooker की धकन को बना जाता है इसके लिए Aluminium की Plate को Punching Machine में प्रेस करके Cooker की Body पर Fit होने वाला धकन का Shape बना दिया जाता है इस प्रोसेस के बाद Cooker की Body को काच जिसी चमकीली Finishing दी जाती है वो धकन पर भी यही सेम प्रोसेस लागो होती है इस प्रोसेसिंग को Mirror Processing कहा जाता है अब इन Body को Washing Plant में घर्म पानी से Wash किया जाता है इस प्रोसेस के बाद Cooker की इन Body वो धकन को Dilute Sulfuric Acid में एक गंटे तक रखा जाता है जिसके कारण इनकी Body का Color Black हो जाता है अब इन दोनों को Assembly Line में बेजा जाता है जहां पर सबसे पहले इसके टकन पर Bolt और CT को लगाया जाता है अब इसी टकन पर Gromit को लगाया जाता है जो इस Pressure Cooker का Pressure Maintain करता है जिससे Cooker ज़्यादा Pressure पर भी Blast ना हो और बड़ी से बड़ी कटना भी डल जाए अब इसकी Body पर Handle को Assemble कर जाता है आगे तैयार Cooker की Quality और Pressure Checking की जाती है सब कुछ सही पाये जाने पर इसे पेक करके Shipping के लिए भेज दिया जाता है तो दोस्तो इस प्रकार से Fact में बना जाता है Cooker को दोस्तो खाना पकाने के तेल को सामान्यत जेतुन, मुंगफली, सरसू, कुसुम, आदी पोदो के बीजों से बना जाता है लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे मुंगफली के तेल की Manufacturing कैसे की जाती है दोस्तो मुंगफली के तेल में कच्चा माल मुंगफली होती है जिनने खेतों से लोडिंग कर Factory मिल तक लाया जाता है यहाँ पर सबसे पहले इनने एक मेगनेक ट्रेस मशीन में डाला जाता है जो मशीन इस मुंगफली के धेल में उपस्तित गंदगी को हटा जेती है बाद में इन मुंगफली को डी हुल्ड मशीन में बेजा जाता है जो इसके दाने और चिलको दोनों को अलग कर देती है बाद में इन दानों को रोलस मशीन में बेजा जाता है जो इस पर हाई प्रेशर लगा कर इसके ओल को निकाल देती है दोस्तों यहाँ पर यह ओईल बनकर तयार नहीं होता है इसके आगे और भी प्रोसेजिंग होती है अब इन दाने के मिश्टन को पुना एक बार गर्म करके रोलर्स के बीच में पीसा जाता है जिससे बचा हुआ तेल भी निकल जाए अब बारे आते हैं इस तेल को क्वालिटी देने की जिसके लिए इस तेल को सब से पहले एक स्ट्रविंग को लंग से गोजारा जाता है जो इसे फिल्टर्ड कर देता है अभी भी इस देल का रंग काला और इसका स्वाद थोड़ा करवाट से बढ़ा होता है जिसे मेटाने के लिए इस तेल को 40-45 degrees Celsius के बीच घर्म किया जाता है और इसी के साथ इसमें sodium hydroxide या sodium carbonate को mix किया जाता है जिससे इसमें उपस्तित सारे अववांचिनिय बेक्टेरिया समाप्त हो जाए तता सारी चिपचिपाय हट भी दूर हो जाए अब इस तेल को एक बार तो हाई temperature पर गर्म किया जाता है तो पुना ठंडा किया जाता है जिससे इस तेल को यदि फ्रीज में भी रखा जाए तो यह जल्दी से जमे नहीं अब इस तेल को स्वच्च कंटेनरों में इकटा किया जाता है बाद में इने घ्रागों की जरुत के अनुसार पेक कर दिया जाता है तो दोस्तों देखा आपने इस तरह फैक्ट में रिफाइनिंग ओल को बनाए जाए जाता है झाल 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 झाल